नमस्कारा, वेल्कम तूं, लेट्स कूख अब, आलू एक ऐसी सब्जी है जिससे आप कुछ भी बना सकते हो, जैसे की स्टार्टर, बाजी, ग्रेवी, इवनिंग स्नाइक, आज ये आलू यूज करके हम एक इवनिंग स्नाइक बनाने वाले हैं, इस वीडियो को पुरा देख और आप भी अपने घर पे आलू पकोडा ट्राइ कीजिए, तो हमने यहाँ पे दो आलू लिया है, जिसका हमने थिन स्लाइस कट किया है, थिन स्लाइस का मतलब यह है कि आपका जो उंगली है यह दूसरे साइट से डिकना चीए, उतना तिन, साथ में मैंने यहाँ पे एक कप बेशन लिया है, आदा कप कॉनफलर, कॉनफलर के जगे पे आप चावल का आटा भी यूज कर सकते हो, थोड़ा सा दनिया, थोड़ा सा अजवाइन, हींग पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लालमिश का पाउडर, चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा नमक, एक पिंच बेकिंग सोडा, बैटर बनाने के लिए पानी और तलने के लिए, ते, पहला स्टेप यह है कि हमें सारे इंग्रीडियन को एक बोल में ट्रांसफर करना है, तो एड़ कर लेते हैं, बेसल, एक कप, आदा कप कॉन फ्लार, कॉन फ्लार के जगे पे, जैसे मैंने आपको पहले बाता है, आप चावल काटा भी यूज़ कर सकते हो, ये क्रिस्पी टेक्टर के लिए हम एड़ कर रहे है, थोड़ा सा लालमि बेकिंग भी आड़ कर लेते, एक पिंच बेकिंग सोडा, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, और थोड़ा सा नमक भी आड़ कर लेते, अब ये सारा इंग्रीडियन का हमें थिक बैटर बनाना है, तो जैसे आप देख सकते हो, जो बैटर है, ये खाफी थिक है, और ये प्रॉपर कंसिस्टेंसी है, इसमें हम एक एक करके आलू आड़ करेंगे, और फिर फ्राइ करेंगे, तो हमने यहां पर एक कड़ाई लिया है, कड़ाई में ओईल आड़ कर लिया, तो तेल गरम होने क हम ये आलू को अच्छे से बैटर में कोट कर लेंगे, और फिर एक एक करके इस तेल में फ्राइ करेंगे, तो तेल गरम हुआ है कि नहीं चेक करने लिए थोड़ा सा बैटर हम इसमें आड़ करेंगे, तो जैसे आप देख सकते हो, तेल अच्छा कासा गरम हो गया है, अब ह इसको हमें मीडियम फ्लीम में फ्राइ करना है, तो जैसे आप देख सकते हो, अच्छा कासा ब्राउन हो गया है, अब हम इसको एक टिश्य पेपर में निकाल लेते हैं, इसी तरह मैं बाखी के भी आलू के स्लाइस को फ्राइ कर लेता हूँ, तो आप भी अपने गर पे इसको जरूर ट्राइ कीजिए, बहुत ही सिंपल और टेस्टी है, आलू पकोडा, आप लोग ने कभी न कभी ट्राइ किया होगा, अगर आपको इस वीडियो जनूरी पसंदाया हो, तो हिट लाइक बटन, आपके फ्रेंड्स और फाइमली तब इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए, अगर आपने सब्सक्राइब करना भूल गए हो, तो हिट सब्सक्राइब लाइक, अंडिल देन, टड़ा,